मेरे सोहने मोहने बच्चे, यह कहानी है ईद के उस दिन की जब GIRAFFE Mian ने जंगल में सभी जानवरों को आमंत्रित किया। हाँ, क्या छोटे पक्षी और बड़े जानवर सभी बहुत खुश थे। बच्चे, जब गौरैया एक पेड़ के पास आई, उनके गले में लटके पत्रों का थैला, वे खुशी से चहक उठे। चू चू चू, स्वागत है अंकल, ऐसा लगता है कि आप हमें ईद का निमंत्रण पत्र देने आए हैं, धन्यवाद। नन्ही चिड़िया, बिल्कुल, यह है आप सभी के लिए निमंत्रण। यह कहते हुए GIRAFFE Mian झुके एक हाथ। उसने एक छोटा पत्र निकाला और उसे पत्तों पर रख दिया। आह, क्या इस बार सफेद चावल होंगे? GIRAFFE के जाने के बाद एक पक्षी ने पूछा। हाँ, पत्र में लिखा है कि सफेद चावल, मकई के दाने और गेहूं के बिस्कुट भी होंगे। वाह, कितना मजा आएगा। चिट्ठी पढ़ते पढ़ते खुशी से उछल पड़ी चिड़िया बोली। GIRAFFE Mian ने कई जानवरों और पक्षियों को निमंत्रण दिया और जब तक वे घर पहुंचे तब तक वे बहुत थक चुके थे और गहरी नींद में सो गए थे। ईद दो दिन दूर थी। हर दिन एक घोड़ा गाड़ी GIRAFFE Mian के घर आती थी और बहुत सी चीजों के साथ वापस चली जाती थी। शेर और तेंदुए के लिए ताज़ा मांस, हाथी के लिए सब्जियां और गेहूं से बनी मोटी रोटी, कौवे के लिए पनीर, शोरबा, बकरी के लिए घास और सब्जी के छिलके का सूप। बच्चे, मुझे बताओ, GIRAFFE बहुत खुशी से दावत की तैयारी कर रहे थे। उन्होंने सोचा कि कोई भी जानवर खाली हाथ नहीं जाएगा, छोटी चींटियों के लिए भी। GIRAFFE ने चीनी और गुड़ तैयार किया, कुछ को आदेश दिया और रखा गया। आखिरकार ईद का दिन आ ही गया। सुबह सुबह दरवाजा खटखटाने लगा। GIRAFFE खुशी खुशी एक एक मेहमान को उसी तरह ले आए। फिर भोजन शुरू हुआ। गौरैयों ने चावल से कई थाली भर दी। शेर और तेंदुए ने जल्दी से सारा मांस फाड़ दिया, लेकिन वे बहुत कम खा सके। बाकी मांस और हड्डियों को ट्रे पर फैला दिया गया था। खच्चर मकई की गुठली पर चोंच मारते थे कि वे इधर उधर बिखर जाते थे। मैंने उसे जोर से मारा और रोटी के टुकड़े उड़ गए। वो चींटियों को बताना चाहता था कि उसकी सूंड में कितनी शक्ति है, लेकिन चींटियां इस निमंत्रण से खुश नहीं थीं। उन्होंने एक तरफ खड़े होकर देखा कि दूसरे जानवर खाना खा रहे हैं और खाना बर्बाद कर रहे हैं। GIRAFFE ने भी एक कुर्सी रखी थी, वो साथ बैठा था उन्हें। वो बहुत उदास लग रहा था। उसने सोचा भी नहीं था कि उसने इतनी मेहनत से खाना बनाया था। अपने कमरे में चला गया। यह बात चींटियों ने सुनी और अब वे एक दूसरे को ऐसे देख रहे।
थे जैसे सोच रहे हों कि हम क्या करें। फिर कुछ देर बाद चींटियों की कतार पक्षियों के साथ मेज की ओर बढ़ी। कुछ चींटियां फर्श पर गिर पड़ीं। उसने उठा लिया चावल और इसे वापस प्लेटों पर रखना शुरू कर दिया। कुछ चींटियां मेज पर चढ़ गईं और साथ में उन्होंने मकई की गुठली उठाकर एक ट्रे में रख दी। एक मेज पर एक तेंदुआ और एक शेर अपने पंजों से बात कर रहे थे। वे बहस कर रहे थे कि हिरन का मांस स्वादिष्ट है या खरगोश का मांस। उन्हें एक पल के लिए चुप रहना पड़ा, क्योंकि चींटियों की एक कतार उनकी मेज पर चढ़ रही थी। उन्होंने मांस के बिखरे हुए टुकड़ों को उठाकर वापस रख दिया। हड्डियां बहुत बड़ी थीं, लेकिन चींटियों ने हार नहीं मानी। वे उन्हें वापस खींचकर ले गए। उनके लिए इसे यथावत रखने का प्रयास करते रहे। बकरी और हाथी के मांस से फैली सब्जियों और पत्तों को भी कुछ चींटियों ने लुढ़क कर एक तरफ रख दिया। अब पूरे घर में सन्नाटा छा गया। सभी जानवर चुपचाप चींटियों को देख रहे थे। तब उन्हें शर्म महसूस हुई। थोड़ी देर बाद वे खुद बिखरा हुआ खाना इकट्ठा करने लगे। कौवे ने पनीर के टुकड़ों को अपनी चोंच से उठाकर एक दीवार पर रख दिया। भालू मियाँ ने भी शहद की बोतल के चारों ओर गिरा हुआ शहद रुमाल से साफ किया साफ किया। फिर सारे जानवर GIRAFFE Mian के कमरे में आ गए। GIRAFFE बिस्तर पर लेटे हुए थे। वे थके हुए लग रहे थे। उन्होंने अपने नाखूनों से अपने बालों में कंघी करते हुए कहा, इस दावत से हमने खाना बर्बाद न करने के बारे में जो सबक सीखा वो सबसे अच्छा और मीठा था। GIRAFFE Mian मुस्कुराया। धन्यवाद GIRAFFE Mian. फिर सभी जानवरों ने थोड़ा झुककर GIRAFFE Mian को धन्यवाद दिया और दरवाजे से बाहर चले गए। मियाँ GIRAFFE ने देखा, दरवाजे की दरार से चींटियां भी निकल रही थीं। उसने झट से चीनी की एक बोरी उठाई और चींटियों के घर में रख दी, एक पत्र के साथ जिस पर लिखा था, आप सभी आने के लिए धन्यवाद। मुझे पता है कि आपने उस प्रसार को लपेटने में बहुत समय बिताया जो आपके पास खुद खाने के लिए नहीं था। इस बोरी को मेरी ओर से उपहार के रूप में रख लो। जब चींटियां अपने घर के सामने आईं तो वे मुस्कुराईं और बिल्कुल भी आश्चर्यचकित नहीं हुई, क्योंकि उन्हें रास्ते में चीनी की गंध और GIRAFFE के पैरों के निशान पहले ही दिखाई दे चुके थे।
मेरे बच्चों, मैं आपको दिल से सलाह देता हूँ कि आप खाना बर्बाद न करें, चाहे आप किसी दावत में हो या घर पर टेबल पर। खाना अल्लाह का एक बड़ा और अनमोल आशीर्वाद है। इसे बर्बाद करने का मतलब है कि हम अल्लाह द्वारा दिए गए भोजन को महत्वपूर्ण नहीं मानते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। हम अल्लाह के शुक्रगुजार हैं कि हमें दिन में तीन बार अच्छा और ताज़ा भोजन मिलता है। खाओ, अल्लाह बहुत अच्छा है और वो हमारी प्रतीक्षा कर रहा है कि हम खाना बर्बाद करने की बुरी आदत को रोकें और अतिरिक्त भोजन उन लोगों के साथ साझा करें जो इन स्वादिष्ट चीज़ों को बर्दाश्त नहीं कर सकते। और हाँ, GIRAFFE Mian ने इस ईद पर भी सभी जानवरों को आमंत्रित करने की योजना बनाई है। जब मैंने उसके कमरे में झांका तो वो मेज पर बैठकर निमंत्रण लिख रहा था। क्या आप जानते हैं कि इस बार आप भी GIRAFFE Mian से निमंत्रण संदेश प्राप्त करें।